Hi guys, welcome back. आज के वीडियो में हम बात करेंगे कि आप किस तरह algae को अपने hydroponic सिस्टम से दूर रख सकते हैं, उसकी ग्रोथ एनकरेज होने से रोक सकते हैं। तो algae जिसे शैवाल भी कहा जाता है या कुछ लोग उसे काई भी कहते हैं, तो उसको ग्रोथ होने से पहले ही रोकने के लिए हमें क्या करना चाहिए उस पर बात करेंगे। तो सबसे पहले मैं आपको एक बार दिखा दूं कि मैं algae की जो बात कर रहा हूं वो दिखती किस तरह है, क्योंकि मेरे hydroponic सिस्टम में तो algae की अभी डेवलपमेंट नहीं है, ग्रोथ नहीं है। तो यहाँ आप देख सकते हैं ये सॉइल के सरफेस पे आप हरी हरी जो आप ग्रोथ देख रहे हैं इसको algae कहते हैं। और अगर आपके hydroponic सिस्टम में भी इसकी ग्रोथ की कंडीशंस आइडियल हैं, जैसे कि वार्म टेम्परेचर्स हैं या फिर न्यूट्रिएंट्स होते हैं और साथ में लाइट जो है वो पेनिट्रेट हो पा रही है आपके सिस्टम में, तो वहाँ भी ये ग्रो हो जाती है। और इसके ग्रो होने से काफ़ी सारे प्रॉब्लम्स क्रिएट हो सकती हैं hydroponic सिस्टम में, जैसे कि प्लांट्स के लिए जो ऑक्सीजन है वो डिप्लीट हो सकती है, या आपके जो न्यूट्रिएंट सोल्यूशन का पीएच है उसमें काफ़ी ह्यूज स्विंग्स आ सकते हैं। और अगर ये algae काफ़ी ज़्यादा हो जाती है तो आपके जो पाइप्स हैं या पंप है जो आपके रिसर्कुलेटिंग सिस्टम का, उसको क्लॉग कर सकती हैं। तो algae की ग्रोथ रोकने के लिए जो सबसे पहला मेरा स्टेप रहता है वो ये रहता है कि जो भी कंटेनर मैं यूज़ कर रहा हूँ या पाइप्स यूज़ कर रहा हूँ वो उसमें लाइट की जो पेनिट्रेशन है वो ना हो। तो कंटेनर या पाइप्स खरीदते वक्त आप ध्यान रख सकते हैं कि जो उनका कलर है आपके कंटेनर का वो डार्क हो, जिसमें लाइट जो है वो पेनिट्रेट ना हो पाए। जिस तरह मैंने यहाँ ग्रे पाइप्स यूज़ किए हैं, वाइट पाइप में लाइट ज़्यादा पेनिट्रेट होती है और आप देख पा रहे हैं तो यहाँ पे algae की कोई फॉर्मेशन नहीं है, क्योंकि ग्रे कलर की पाइप है तो जो लाइट की पेनिट्रेशन है वो इसमें ना के बराबर है और इसलिए इसमें कोई algae की ग्रोथ नहीं है। तो जो कंटेनर का कलर है वो मैटर करता है, जिससे कि लाइट आपके सिस्टम में ना जा पाए। और इसके अलावा जो मैं करता हूँ, आप यहाँ देख सकते हैं जो सामने आपके सामने जो डीएफटी की पाइप है, इस पे मैंने एल्यूमिनियम फॉइल की टेप यहाँ पे लगाई हुई है जो कि सिल्वर कलर की होती है, और ये आपको किसी हार्डवेयर शॉप से आपको ये जो एल्यूमिनियम फॉइल की टेप है वो मिल जाएगी। ये थोड़ी कॉस्टली पड़ती है as compare to aluminium foil जो हम किचन में यूज़ करते हैं। ये देखिए, आप देख सकते हैं एल्यूमिनियम फॉइल की टेप है जो मैंने यहाँ इस वाले डीएफटी पाइप पे रैप की हुई है। तो ये एक ऑप्शन है, इसको यूज़ करना बहुत इजी होता है, ये यूज़ करने में बहुत इजी होती है। अगर आप एल्यूमिनियम फॉइल यूज़ करेंगे इस तरह की, आप देख सकते हैं एल्यूमिनियम फॉइल है जो किचन में होती है, ये आप यूज़ करेंगे तो थोड़ा सा आपको मुश्किल आएगी इसको रैप करने में, लेकिन जो एल्यूमिनियम की टेप होती है वो बहुत ईजिली रैप हो जाती है। फ़र्क सिर्फ इतना है, पर थोड़ी कॉस्टली होती है और जो एल्यूमिनियम फॉइल है वो थोड़ा चीप होता है। यहाँ भी आप देख सकते हैं कोई भी algae की ग्रोथ नहीं है और बहुत अच्छी तरह ये सिस्टम चल रहा है। इसके अलावा आप जो कर सकते हैं, जो मैं करता हूँ वो ये है कि जो मेरा रिजर्वॉयर होता है जहाँ पे न्यूट्रिएंट सोल्यूशन है, उसको मैं एक ब्लैक पॉलीथीन की शीट से कवर कर देता हूँ। और ये जो शीट होती है ब्लैक पॉलीथीन की, ये ज़्यादा कॉस्टली भी नहीं होती और ये भी आपको आपके शहर में उन शॉप से मिल जाएगी जो सीढ़ियाँ बेचते हैं या फिर रस्सियाँ बेचते हैं, वहाँ पे आपको ये ब्लैक पॉलीथीन की शीट मिल जाएगी। और ये भी काफ़ी चीप मेथड है, आराम से आप इसको रैप कर सकते हैं और इसको रैप करने के बाद आप देख सकते हैं लाइट पेनेट्रेट नहीं होती रिजर्वॉयर में और कोई भी algae फॉर्मेशन नहीं होता है। तो ये कुछ मेथड है जो मैं अडॉप्ट करता हूँ लाइट को हमारे hydroponic सिस्टम में जाने से रोकने के लिए, क्योंकि अगर आपके सिस्टम में algae की ग्रोथ हो चुकी है तो आपको थोड़ी सी मेहनत करनी पड़ेगी उसे वहाँ से रिमूव करने के लिए। तो बेटर है कि आप पहले ही प्रिवेंशन करें। और ये देखिए यहाँ पर भी मैंने एल्यूमिनियम फॉइल की टेप यूज़ की है। अब मुझे ये बहुत ईजी लगती है इसको रैप करना और ये फटती भी नहीं है जल्दी। जो एल्यूमिनियम फॉइल है वो जल्दी फट जाती है, तो मैं एल्यूमिनियम फॉइल की टेप यूज़ करता हूँ ताकि algae की ग्रोथ ना हो और वो प्लांट के साथ न्यूट्रिशन के लिए कम्पीट ना करे। यहाँ पे कुछ बकेट्स हैं cocopeat पर लाइट की, इसको भी मैंने रैप नहीं किया हुआ है क्योंकि इसमें इतनी प्रॉब्लम नहीं होती। हालांकि आप क्रॉप के बाद देखेंगे तो साइड्स में यहाँ भी आपको algae फॉर्मेशन मिलेगा। और ये कुछ ये ग्रो बैग्स हैं, यहाँ पे आप देख सकते हैं ये अंदर की तरफ से ब्लैक होते हैं, जिसकी वजह से लाइट इस पॉलीथीन के आर पार नहीं जा पाती, तो इसमें भी जो algae की ग्रोथ है वो काफ़ी हद तक रुक जाती है। तो ये थी एक छोटी सी वीडियो किस तरह आप algae को अपने hydroponic सिस्टम में ग्रो होने से रोक सकते हैं। अगर आपके कुछ क्वेश्चंस हैं तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मैं जल्द आऊँगा नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए टेक केयर।